नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने channel vle life support पर। तो दोस्तों मैं आज बात करने वाला हूं ek must samadhan yojana के बारे में। एक मुफ्त एक मुस्तक samadhan yojana मतलब बिजली बिल सरचार्ज माफ़ी योजना है, जिसमें दोस्तों जो भी हमारे बिजली उपभोक्ता हैं उनके लिए यहाँ पर जो सरचार्ज उनका लगा हुआ है तो उनका बहुत काफ़ी बिल आया हुआ है। लेकिन दोस्तों यदि आप इस समय, मैं आगे वीडियो में बताऊंगा कि इसकी जो टाइम कितना है, किस तारीख से आप जमा करा सकते हैं अपना बिजली बिल, जिसमें आपको यहाँ पर जो सरचार्ज है आपको माफ़ कर दिया जाएगा सौ परसेंट। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐसे एक लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दिया हुआ है, उसे सब्सक्राइब कर लें, उस बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, जिससे दोस्तों और भी आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं कि एक मुस्तक योजना कहां से कहां तक और कितनी डेट है, कितनी एक्सपायरी है और क्या-क्या इसमें मिलने वाला है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे यहाँ पर उत्तर प्रदेश के जो भी बिजली उपभोक्ता है उनके लिए बिजली का बिल जो है वो सौ परसेंट सरचार्ज माफ़ होगा। तो दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है कि उत्तर प्रदेश में उपभोक्ता के बकाया विद्युत बिल पर सरचार्ज में सौ परसेंट की छूट के लिए लाई गई है। उसके बाद ek must samadhan yojana csc सेंटरों के माध्यम से भी शुरू। csc के माध्यम से इस योजना में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा ग्रामीण क्षेत्रों में समस्त घरेलू उपभोक्ताओं तथा निजी नलकूप श्रेणी के सभी बकायेदार उपभोक्ताओं को इनके दिनांक, दोस्तों यहाँ पर जो दिनांक है वो इकतीस जनवरी 2021 तक के विद्युत बकाये पर सरचार्ज के रूप में लगाई गई धनराशि में सौ परसेंट की छूट दी जाएगी। उसके बाद दोस्तों नीचे आते हैं। नीचे आप देखेंगे यहाँ पर लिखा है कि इस योजना में पंजीकरण की अवधि, अगर आपने इससे पहले बिल जमा नहीं कराया है और आपका बिल ज़्यादा है तो आप एक मार्च 2021 से 15 मार्च 2021 तक, यानी 15 दिन तक आप अपना बिल विदाउट सरचार्ज के आसानी से जमा करा सकते हैं। उसके बाद दोस्तों समस्त मूल बकाया दिनांक इकतीस मार्च 2021 तक जमा कर सरचार्ज पर 100% छूट का लाभ प्राप्त करें, जिसमें दोस्तों आपको इकतीस मार्च यहाँ पर दिया हुआ है, इकतीस मार्च तक आपको अपना बिल जमा कराना है, जिससे कि आपका जो है सरचार्ज माफ़ हो सके। उसके बाद इस योजना में उत्तर प्रदेश के सभी csc वैली का प्रतिभाग करना होगा। तो दोस्तों यदि आप अपनी बिजली विभाग या बिजली घर नहीं जाना चाहते हैं तो आप अपने नज़दीकी किसी भी csc सेंटर यानी जन सेवा केंद्र पर जाकर अपना बिल आसानी से बिना सरचार्ज के जमा करवा सकते हैं। दोस्तों फिर से बता दूं कि इसकी जो अवधि है वो एक मार्च से पंद्रह मार्च तक ही होगी। इसके अंदर अंदर आपने अपना सरचार्ज या अपनी बिजली बिल को जमा करा दिया तो आपका सरचार्ज माफ़ होगा। यदि आपने इसके बाद में सरचार्ज अपना बिजली बिल जमा नहीं कराया तो आपका जो सरचार्ज है वो माफ़ नहीं हो पाएगा। दोस्तों केवल पंद्रह दिन का डेट है, आप पंद्रह दिन के अंदर अंदर आपका अपना जो csc सेंटर है या जनसेवा केंद्र है, आप वहां पर जाकर आसानी से अपने बिजली बिल का भुगतान कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों अगर आप एक csc वैली हैं तो दोस्तों मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने उपभोक्ताओं के लिए किस प्रकार से इसमें सरचार्ज का रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। इसके बाद दोस्तों फिर मिलेंगे हम नए वीडियो नए टॉपिक के साथ। इसके लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत।